अस्सलाम वालेकुम ninth class, Sub.Maths Arts, chapter number eight, eight point two exercise. अच्छा, अभी तक हमने 8.2 एक्सरसाइज शुरू नहीं की थी, लेकिन पिछले दो तीन लेक्चर से वही चल रही थी। उसमें हमने function, binary relation, Cartesian product, सारी चीज़ें हमने सीखी, into function, onto function, one one function. अब हमने उनके क्वेश्चन करने हैं। पहला क्वेश्चन, ये एक ही क्वेश्चन हो सका है डिटेल के साथ, क्वेश्चन बड़ा था इसलिए। इफ़ ए ये आपको दिया है, बी आपको ये दिया, find A cross B and B cross A and also the domain and range. इसकी डोमेन और रेंज भी निकालें ऑफ टू बाइनरी रिलेशन। मैंने आपको पहले ही बताया था कि बाइनरी रिलेशन की ही डोमेन और रेंज निकलती है, इसलिए उसने बाद में कह दिया कि ऑफ टू बाइनरी रिलेशन, कि दो बाइनरी रिलेशन की डोमेन और रेंज निकालें। तो बच्चों अब ये कैटेगरी ज़रा थोड़ी डिफरेंट सी होगी, मैं आपको समझाता हूँ। पहले आप नंबर ऑफ़ एलिमेंट्स लिखें और आपको पता होना चाहिए कितने एलिमेंट्स कहाँ कहाँ पे आएंगे। Number of element in set A, A set में कितने एलिमेंट हैं? Three. Number of element in set B, B में कितने एलिमेंट हैं? टू। तो number of element in set A cross B में कितने होंगे? Three multiply two, six element आएंगे। देख लें ए क्रॉस बी हुआ है one two three four five six. इस तरह number of element in set B cross A two multiply three, वो भी सिक्स आएगा। अब बाइनरी रिलेशन कितने आएंगे अगर एक सेट में सिक्स एलिमेंट्स हों तो? Number of binary relation of A cross B two power, यही पावर आ जाएगी सिक्स, यही नंबर आ जाएगा two power six, sixty four binary relation आएंगे। आपने टू निकालने हैं, just two. Number of binary relation of, अब ए क्रॉस बी का किया है, बी क्रॉस ए, वो भी टू पावर ये सिक्सटी फोर। तो हम पहले ए क्रॉस बी के लिहाज से चलते हैं, फिर हम बी क्रॉस ए के लिहाज से चलेंगे, ठीक है। तो ए क्रॉस बी, ए और बी को लिखें, इनकी कार्टेशियन प्रोडक्ट करें, थ्री को वन के साथ लिखें, थ्री को थ्री के साथ, फाइव को वन के साथ, फाइव को थ्री के साथ, सिक्स को वन के साथ, सिक्स को थ्री के साथ। ये आपके बाइनरी रिलेशंस आ गए, कार्टेशियन प्रोडक्ट आ गए। अब two binary relations and their domain and range are. देखो बच्चों सिक्सटी फोर बाइनरी रिलेशन है, आप कोई से दो लिख दें, याद नहीं करने, बस शुरू के तीन लिख दें आर वन, शुरू के चार लिख दें दोबारा are to, ऐसे कर लें। ये शुरू के पाँच ले लें आर वन, शुरू के छः ले लें आप are to, यानी कि आप किसी और सेंस में ना जाएं कि ये कैसे आया, बस स्टार्ट से ले लें आर वन, ये कहीं ना कहीं तो बनेगा। जब चार चार के पेयर स्टार्ट होंगे, चार चार नंबरों के, तो फिर ये सेट तो बनेगा उसमें।
इसकी डोमेन क्या है? थ्री थ्री फाइव फाइव यानी थ्री फाइव। इसकी रेंज क्या है? One three one three one three इसकी रेंज है। लें जी, ये डोमेन भी आ गई, रेंज भी आ गई। इसी तरह आर टू निकाले, मैंने फोर एलिमेंट्स लिए हैं, अब फाइव एलिमेंट्स ले लें। फाइव एलिमेंट्स का भी एक राउंड चलना है जब बाइनरी रिलेशन निकालेंगे तो इसके डोमेन क्या आएगी? पहले पहले एलिमेंट थ्री फाइव सिक्स, रेंज क्या आएगी? बाद वाले element one three one three one. Repeat होगा तो वन टाइम आएगा, सेट के अंदर चीज़ वन टाइम आती है। इस तरह बच्चों बी क्रॉस ए निकालें। बी क्रॉस ए क्या होगा? पहले आप बी को लिखें, फिर ए को लिखें, फिर one three one five one six three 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 five three six. वही statement, two binary relations and their domain and range are R one. मैंने पहले तीन के ले लिए हैं, थ्री नंबर्स के जो राउंड चलना था मैंने वो ले लिया है, और आर टू मैंने फोर नंबर का राउंड ले लिया है। ये कहीं ना कहीं तो आएंगे। इसी की मैंने डोमेन निकाली तो वन आ रही है, रेंज निकालेंगे तो वन थ्री थ्री फाइव सिक्स, इसकी डोमेन निकालेंगे तो वन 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 थ्री तो वन थ्री आएगा, रेंज निकालेंगे तो three five six three three five six. तो ये था बच्चों आपका क्वेश्चन नंबर वन जो इतना बड़ा आपके सामने है। क्वेश्चन नंबर टू भी शायद इतना ही बड़ा हो। एनीवे, आपको मैंने एक डिटेल से जो मैंने आपको थ्योरी समझाई थी, फंक्शन समझाए थे, उसी से रेलिवेंट क्वेश्चन भी करवा दिए। इसकी प्रैक्टिस ज़रूर करें और इसके नोट्स ज़रूर बनाएं। जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।